नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करेंगे ECG के बारे में। ECG यानी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, जिसे हम EKG भी कहते हैं। इस EKG के बारे में जानना जरूरी है कि ये एक ऐसा टेस्ट है जो कि हमारे हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी की मदद से हार्ट में होने वाली प्रॉब्लम्स के बारे में जानकारी दे देता है। तो इसे हम एक पेपर पर ट्रेस करते हैं और ये हमारे हार्ट के मस्कुलर एक्टिविटीज के बारे में बेहतर जानकारी दे सकता है, इसलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं, इसे समझने की कोशिश करते हैं। 12 लीड का क्या कॉन्सेप्ट है? तो स्टैंडर्ड जो 12 लीड होते हैं वो हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज को बॉडी सरफेस पर चेक करते हैं और इसकी मदद से हम बेहतर रिप्रेजेंटेशन बना सकते हैं, जिसमें सिक्स प्रीकॉर्डियल लीड्स होते हैं और सिक्स लिम्ब लीड्स होते हैं। तो इसके बारे में यहां पर हम देख सकते हैं प्रीकॉर्डियल और चेस्ट लीड्स। यहां पर देखिए V one, V two, V three, V four, V five, V six ये यहां पर दिए गए हैं। आप देखेंगे वी वन और वी टू ये फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में इनको लगाया जाता है स्टर्नम के दोनों ही साइड में। इसके बाद आप देख रहे हैं फोर फाइव सिक्स ये फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में रखे गए हैं। इसमें आप देखेंगे ये मिड क्लेविकुलर लाइन के अलोंग वी फोर की पोजीशन है, जबकि वी सिक्स की पोजीशन आप देखेंगे मिड एक्सिलरी लाइन पर है और वी फाइव की जो पोजीशन है वो एंटीरियर एक्सिलरी लाइन पर है। तो आप इस तरीके से प्रीकॉर्डियल और चेस्ट लीड की पोजीशंस को आप देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ECG में आइडियल स्टैंडर्ड जो तरीका है उसमें 12 लीड्स होने चाहिए, सिक्स प्रीकॉर्डियल लीड्स होते हैं और सिक्स लिम्ब लीड्स होते हैं। तो उसके बारे में भी देखना यहां पर जरूरी है। यहां पर लिम्ब लीड्स के बारे में दिखाया गया है। हम देख सकते हैं बाइपोलर लिम्ब लीड्स और यूनिपोलर लिम्ब लीड्स, दो कॉन्सेप्ट है। यहां पर बाइपोलर जो लिम्ब लीड्स हैं उसमें लीड वन, लीड टू और लीड थ्री होते हैं। यहां पर दिखाया गया है कि लीड वन के जो रिकॉर्डिंग होगी वो कैसी दिखती होगी। तो यहां पर देखिए P wave, Q R S जो कॉम्प्लेक्स है उसका ओरिएंटेशन कैसा दिखता होगा। यहां आर वेव्स दिखती हैं और ये टी वेव्स है। यहां पर आप देखें पी क्यू दिखेगा, यहां देखिए आर और यहां पर देखिए ये है टी। तो इस तरीके से आप देखेंगे लिम्ब लीड्स थ्री में पी, क्यू, आर और टी के बारे में यहाँ पर दिखाया गया है। एक और इमेज के माध्यम से हम लोग यहाँ पर लिम्ब लीड्स के बारे में देख सकते हैं। लीड वन है जिसका यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है। इसको अभी मैं एक इक्वेशन के माध्यम से प्रूव भी करने की कोशिश करूँगा। आप यहाँ पर देखें, इसे लीड टू में देखेंगे आप तो लीड टू के बारे में दिखाया गया है आ, जो लेफ्ट लिम्ब या लेफ्ट फुट जिसे कहते हैं। यहाँ पर देखिए दोनों ही लीड थ्री और लीड टू, लीड थ्री और लीड टू दोनों का पॉजिटिव टर्मिनल यहाँ पर है और इनका नेगेटिव टर्मिनल ऊपर की ओर जा रहा है। आप इधर देख सकते हैं। इसके अलावा आप देखें यहाँ पर पॉजिटिव टर्मिनल नीचे की ओर है, नेगेटिव टर्मिनल यहाँ पर जा रहा है और लीड वन में लेफ्ट आर्म से राइट आर्म की ओर पॉजिटिव टू नेगेटिव टर्मिनल दिखाया गया है। यहाँ पर देखना महत्वपूर्ण है कि किस तरीके से इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज को डिफरेंट लीड्स देखती हैं। तो यहाँ पर हार्ट की एक्टिविटीज को अलग-अलग लीड्स कैसे वॉच करती हैं उनको यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया गया है। आप देखें लीड वन इस ओरिएंटेशन से देखने का प्रयास करता है, लीड टू जो कि आप देख रहे हैं नीचे की ओर से किस तरीके से देखने का प्रयास करता है, लीड थ्री इस डायरेक्शन से उसे देखने का प्रयास करता है। वहीं पर आप देखेंगे एवीआर, एवीएल और एवीएफ ये अलग-अलग ओरिएंटेशन से लिम्ब लीड्स इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज को देखने का प्रयास करती हैं। यहाँ पर हालाँकि जो बातें लिखी गई वो चाइनीज लैंग्वेज में है, लेकिन आप उसको यहाँ पर देखें एवीआर, एवीएल और एवीएफ, आप इसे तो देख सकते हैं ना। यहाँ पर देखिए ये आ, किस एंगल से देख रही हैं उस बात को यहाँ पर दर्शाया जा सकता है। यहाँ पर आप आ, जो बाइपोलर लिम्ब लीड्स हैं, लीड वन, लीड टू और लीड थ्री, उसे आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट ये कहता है कि वेव्स जब आगे की ओर बढ़ रही हैं तो उसके सामने पड़ने वाले जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज को जो वॉच करने वाले जो ECG के लीड्स होते हैं उनमें आगे की ओर जो होंगे उनमें पॉजिटिव वेव्स बनेंगी और जो पीछे की ओर होते हैं उनमें निगेटिव वेव्स बनती हैं। तो यही वजह है कि आप एवीआर में देखिए अपोजिट वेव्स देख रहे हैं, जबकि थर्ड यहाँ पर देखिए जो प्रॉपर हम देख रहे हैं एवीएफ, लिम्ब लीड टू, यहाँ एवीआर और यहाँ पर लीड वन, इन सभी में हम देख रहे हैं पॉजिटिव तरीके से इसमें वेव्स बन रही हैं। इसका एम्पलीट्यूड भी बदलते रहते हैं, लेकिन आपको ये कॉन्सेप्ट याद रखना है कि वेव आगे की ओर बढ़ रही, इसलिए एवीआर में जो वेव्स का ओरिएंटेशन है वो अपोजिट टू, यहाँ पर देखें आप जो इस साइड में जो वेव्स हैं उसके जस्ट अपोजिट है एवीआर में।
तो चलिए वन बाय वन जितनी भी चीज़ों को हम लोगों ने डिस्कस किया है उसको एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। हमारे पास 12 limb leads, sorry 12 total leads होती हैं, जिसमें 6 प्रीकार्डियल, 6 लिम्ब लीड्स, जिसमें मैंने आपको बताया था बाईपोलर और यूनिपोलर, 3 यूनिपोलर और 3 बाईपोलर। बाईपोलर और यूनिपोलर का कॉन्सेप्ट आपको समझना जरूरी है। यहां पर यूनिपोलर में क्या होता है, आ, एक आर्म इसका, इस यहां पर थोड़ा सा इसको समझ लें। एवीआर, इसमें एवीआर का मतलब क्या होगा, इसमें ऑगमेंटेड वेक्टर आर, ये यूनिपोलर का आप समझ लें। इसी तरीके से ये पूरी तरीके से इसे एक्सप्लेन किया जाता है किस पार्ट में है। तो यहां पर देखें आप, ए वी एल ये क्या है, ऑगमेंटेड वेक्टर लेफ्ट, ये है राइट और ये है फुट। तो यहां पर देखिए ऑगमेंटेड वेक्टर फुट, तो ये एवीआर, एवीएल और एवीएफ, ये तीन यूनिपोलर लीड्स होते हैं, लिम्ब लीड्स होते हैं और तीन बाईपोलर। इसमें पोलैरिटी का डिफरेंस आपको क्लियरली नजर आता है, इसलिए इसे थ्री बाईपोलर कहते हैं, वन, टू और थ्री। यहां पर समझ लें ये जो वन टू सिक्स जो पेरिकार्डियल जिसके बारे में बताया था, ये भी यूनिपोलर ही होते हैं और इसका भी कॉन्सेप्ट यही कहता है कि ये यूनिपोलर लिम्ब लीड्स हैं जिन्हें हम प्रीकॉर्डियल या जिसमें हम नंबर इसे हम मेंशन करते हैं वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स के द्वारा, वो यूनिपोलर लिम्ब लीड्स हैं, जबकि यहाँ पर तीन यूनिपोलर और बाइपोलर हैं। इनकी लोकेशंस को जब हम समझते हैं तो जो प्रीकॉर्डियल लिम्ब लीड्स हैं इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में we one, we to को लगाते हैं, जबकि V three, V four, V five, six इसके लोकेशन को जब यहाँ दर्शाया जाता है तो आप ज़्यादा तौर पर ध्यान देते हैं we four के बारे में, जो मिड क्लेविकुलर लाइन पर फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में लगाया जाएगा। वी फाइव ये एंटीरियर एक्सिलरी लाइन पर लगाई जाती है। वी सिक्स जो कि मिड एक्सिलरी लाइन पर लगाई जाती है। इनको ज़्यादा सावधानी के साथ मेंशन किया जाता है और we to और we four के बीच में we three को रखा जाता है। ये यहाँ पर एक समझने वाला कॉन्सेप्ट है प्रीकॉर्डियल लिम्ब लीड्स के बारे में। Augmented limb leads electrical potential में होने वाले चेंजेस को फ्रंटल प्लेन में चेक करते हैं, तो इसीलिए ऑगमेंटेड जो लीड्स हैं एवीआर, एवीएफ और एवीएल जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, ये फ्रंटल प्लेन में होने वाले चेंजेस के बारे में बताते हैं। तो इसमें आपको पता होना चाहिए AVR augmented vector right arm, AVL augmented vector left arm, AVF augmented vector एवीएफ में क्या है, फुट है, तो उसमें लेफ्ट लेग को ही हम दर्शाते हैं। ये कॉन्सेप्ट हमें समझ में आना चाहिए। अब हम बात करेंगे इसके बाद इथनोवेन ट्रायंगल के बारे में। इंथोवेन ट्रायंगल यहां पर देखें, ये एक इमेजिनरी ट्रायंगल है जो कि थ्री लिम्ब लीड्स की मदद से एक इमेजिन की गई ट्रायंगल है। इसमें जो इमेजिनेशन किया गया था वो इमेजिनेशन दोनों ही शोल्डर और प्यूबिस को इमेजिन करते हुए बनाया गया था। हालांकि इसे आप रियल ऑब्जर्वेशन में ऐसे भी समझ सकते हैं। इंथोवेन ट्रायंगल को इस तरीके से भी आप इमेजिन कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, नीचे की ओर पॉजिटिव पोटेंशियल होता है। आप देखें यहां पर ये पॉजिटिव पोटेंशियल दोनों ही डायरेक्शन में जा रही है और यहां पर लिम्ब लीड वन के लिए जब आप सोचते हैं तो पॉजिटिव पोटेंशियल यहां पर होगा और नेगेटिव पोटेंशियल इस डायरेक्शन में दर्शाई गई है। इस इंथोवेन ट्रायंगल की खास बात यह है कि ये इन्वर्टेड इक्विलैटरल ट्रायंगल के शेप की होती है, जिसमें हार्ट इसके सेंटर में होता है और अगर इन सभी के वोल्टेज का समेशन किया जाए तो यहां पर जीरो पोटेंशियल प्राप्त होता है। तो आप देखेंगे हार्ट इस इन्वर्टेड इक्विलैटरल ट्रायंगल के सेंटर में रखा गया है और अगर इन सभी लिम्ब लीड्स के वोल्टेजेस का सम किया जाए तो हमें रिजल्टेंट जीरो प्राप्त होता है। यहां पर हम इंथोवेन ट्रायंगल को देख सकते हैं और हार्ट इसके सेंटर में है। जब इन सभी लिम्ब लीड्स को एक दूसरे के साथ मिला दिया जाए तो आप देखें ना, वन है यहां पर, टू को आप शिफ्ट करेंगे तो यहां पर आ जाएगा, थ्री को जब आप यहीं पर रखेंगे तो अल्टीमेटली ये सभी के सभी हार्ट के सेंटर पे पहुंचेंगे और इनका जो ओवरऑल रिजल्टेंट जो पोटेंशियल होगा वह जीरो होगा। आप यहां पर देखें लीड वन का जीरो डिग्री एंगल पे, लीड टू 60 डिग्री एंगल पे और लीड थ्री 120 डिग्री पर इसके बारे में जानकारी देते हैं। तो ये एक्सियल रेफरेंस सिस्टम के अकॉर्डिंग जो मिलने वाली एक्टिविटीज की जानकारी है वो कुछ इस तरीके से हमें पता चलती है। तो चलिए अब तक डिस्कस किए गए पॉइंट्स को एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। Right arm, left arm, left foot. अब इसको अगर हम मिला देते हैं तो किस तरीके से हमें एक्टिविटीज़ के बारे में पता मिल लगेगा उसको हम देखेंगे। तो जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया है उन्हीं सारी चीज़ों को यहाँ पर हम फॉलो करते गए। इधर से आप देखें किस तरीके से दिखाया है मैंने, यहाँ पर प्लस और माइनस इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने समझा है। हर एक लिम्ब लीड को हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। वन टू थ्री आप देखें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आप बढ़ते हुए चलें तो आप इस तरीके से इसे ट्रायंगल को जब आप रिप्रेजेंट करेंगे तो ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। अब एक तरीका हमारा ये भी है आइंथोवेन ट्रायंगल के लिए कि इस ट्रायंगल के अकॉर्डिंग लीड टू की पोटेंशियल जो भी हमें मिलती है लीड वन और लीड थ्री के सम के बराबर होती है। तो जब हम इसे आ, हम इसे रियल में जब यहाँ जितने भी मिलने वाले डिफरेंसेस हैं उसको जब हम ओपन करते हैं तो left arm minus right arm one के लिए होगा। आप समझ सकते हैं, अगर इमेज को आपने देखा होगा तो उसको रिकॉल करें। लीड थ्री के लिए left foot minus left arm था और अल्टीमेटली जो हमारा रिजल्ट मिलता है लीड टू के लिए वो left foot minus right arm होता है। तो ये एक डेरिवेशन जो हमारे इक्वेशन का हुआ है वो तभी संभव था जब इनका रिजल्टेंट पोटेंशियल ओवरऑल ज़ीरो हो, तभी ये इस तरीके का इक्वेशन हम प्रूव कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली हम लोगों ने समझा आइंथोवेन ट्रायंगल के बारे में और यहाँ पर मिलने वाले रिजल्ट्स के बारे में। चलिए E C G पेपर के बारे में चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि E C G के पेपर पर किस तरीके से रिकॉर्डिंग होती है और उसे कैसे समझा जा सकता है।